नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और इस वक्त हम हम खड़े हैं मुजफ्फरनगर के रेलवे स्टेशन पर और यहाँ हमें Pawan Tyagi जी मिल चुके हैं और इनसे हम पूछेंगे कि आज वाराणसी में देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा कि उत्तर प्रदेश में विकास के साथ साथ लॉ एंड ऑर्डर पर भी काम कर रही है Yogi सरकार और लॉ एंड ऑर्डर पर अच्छी तरीके से काम किया जा रहा है। दूसरी तरफ ममता बनर्जी की तरफ से इसी को लेकर पलटवार किया गया है देश के प्रधानमंत्री को लेकर और कहा है कि उत्तर प्रदेश में कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है और हाथरस जैसी घटना उत्तर प्रदेश में हो रही है। तो इन्हीं दोनों चीज़ों को लेकर हम सवाल करते हैं Pawan Tyagi जी से और देखते पूछते हैं इनसे कि इन पर इनका क्या कहना है। सर, ये बताइए कि west bengal में जिस तरीके से चीज़ें हो रही हैं उन्हें इग्नोर करके आज ममता बनर्जी उत्तर प्रदेश पर तल्ख टिप्पणी कर रही हैं।
देखिए, मैं इस समय मुजफ्फरनगर अपने एक रिश्तेदार के यहाँ आया हुआ हूँ और आप मिल गए हैं बाई चांस। तो यहाँ मुजफ्फरनगर, जिसको क्राइम कैपिटल कहा जाता था, Yogi सरकार की पिछली सरकारों में मुजफ्फरनगर को क्राइम कैपिटल कहा जाता था। आज उस मुजफ्फरनगर के अंदर जो मेरे रिश्तेदार हैं, जो युवा भी हैं, उनसे मेरी बात हुई है, वो ये कहते हैं कि हम कल्पना नहीं कर सकते थे जब उस समय पहली सरकारें थी कि हम दिन के टाइम भी सुरक्षित घर वापस लौटेंगे। बहू बेटियों की इज्जत सुरक्षित नहीं थी, सरेआम पकड़ करके उनकी इज्जत आबरू लूटी जाती थी और अपराधियों के हौसले इतने बढ़े हुए थे कि वो कभी भी किसी को अगर खेत पे गया है वापसी नहीं आएगा, वहीं अपहरण कर लिया, घर वालों को मैसेज आता था लाख रुपए पहुंचा दो छुड़वाना है तो। और अगर हम पुलिस में गए तो पुलिस में केवल एक विशेष वर्ग के लोगों को ही संरक्षण मिलता था। समाजवादियों की सरकार में मंत्री तक, आजम खान जैसे लोग बड़े मंत्री थे, वो इंटरफेयर करते थे और अपने विशेष वर्ग के ही लिए वो वहाँ पुलिस को फ़ोन करते थे। दोषियों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती थी और उसके कारण लूट, अपहरण, हत्याएं, बलात्कार, यहाँ ये जो मुजफ्फरनगर है इस धरती पर लोग दहशत में थे और इसलिए बदनाम हुआ मुजफ्फरनगर। आज की डेट में जब से Yogi राज कायम हुआ है तब से मुजफ्फरनगर जिला बिल्कुल शांत हो गया है। ना यहाँ कोई दंगे का नाम है, ना यहाँ बदमाशों की कोई चलती है और आज की डेट में कोई अपराधी है तो पुलिस तत्काल कार्रवाई करती है और जेल की सलाखों के पीछे डालती है। और आज की डेट में मैं मुजफ्फरनगर के अपने परिवारों से मिला हूं जो परिचित हैं, वो कहते हैं कि आज की डेट में महिला भी रात के समय में, आप यहाँ स्टेशन पे अभी बाइट ले रही थी, देखिए महिलाएं भी यहाँ सुरक्षित महसूस कर रही हैं जब से Yogi शासन आया है। अब ममता बनर्जी अगर बयान दे रही है तो वो ममता बनर्जी का पश्चिम बंगाल कैसा है वहाँ हम देख रहे हैं कि आप देखिए कि चुनाव के बाद जो हिंसा हुई है लगातार उस पर महिला आयोग ने टिप्पणी की है, हाई कोर्ट ने टिप्पणी की है, यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट में केस लग गया है। और इस हिंसा को लेकर चुनाव के बाद की बाकायदा जितने भी आयोग हैं उन सबने अपनी जांच रिपोर्ट में कहा है कि सरकार वहां संरक्षण दे रही है गुंडों को, टीएमसी के गुंडे ही हिंसा कर रहे हैं, BJP वालों को टारगेट किया जा रहा है, महिलाओं के साथ रेप हो रहे हैं। और ममता बनर्जी सरकार अगर किसी का साथ दे रही है तो वो रोहिंग्या और बांग्लादेशी घुसपैठियों का। तो ममता बनर्जी का जो डीएनए है, जो उनका टेस्ट है, वही समाजवादियों का टेस्ट है और इसलिए उसको तो BJP की सरकार, Yogi सरकार अच्छी लगेगी नहीं। और इस तरह की बयानबाजी करके वो एक तरह से बताऊं कि वो रोहिंग्याओं का संरक्षण कर रही है। लेकिन उत्तर प्रदेश की बात, अगर कानून व्यवस्था की बात करें तो पूरे उत्तर प्रदेश में जब मुजफ्फरनगर जिसको क्राइम कैपिटल कहा जाता था कि आज आप देख लीजिए वहाँ क्राइम बिल्कुल नहीं है, वो शांत हो गया, तो बाकी राज्यों के जो ज़िले हैं, इस राज्य के जो ज़िले हैं बाकी, वहाँ कैसी शांति होगी, इससे आप आइडिया लगा सकते हैं। तो वो जो Modi जी ने बोला है, दूसरा विकास का मुद्दा है। Yogi जी, Yogi जी की तारीफ करते हुए आज उन्होंने बोला कि जिस तरह से पिछली सरकारें थी, अगर कोई योजना लागू केंद्र कर दे, केंद्र पैसा आवंटित कर दे, उसमें अड़ंगा अटकाया जाता था। और आज Yogi जी की सरकार में अगर केंद्र कुछ ही किस मद में पैसे देता है तो वो नीचे तक उसका इम्प्लीमेंट होता है। और बनारस को हमने देखा, मैं बनारस पहले भी गया हूँ और आज का बनारस मैंने चित्रों में देखा, कायाकल्प हो गया है। और उस कायाकल्प की कल्पना कोई कर नहीं सकता था कि बनारस की इन तंग गलियों में भी कभी ऐसी चौड़ी सड़कें हो सकती हैं, वहाँ लाइटें लग सकती हैं, वहाँ सेंटर बन सकता है। और इसलिए विकास की चीज़ अगर उत्तर प्रदेश में देखनी है, मैं तो मेरठ का रहने वाला हूँ, मेरठ Delhi एक्सप्रेस हाईवे आप देख लीजिए, हम सोच नहीं सकते थे Delhi से मेरठ आने में मात्र आधे घंटे से 40 मिनट लगते हैं। सड़कों का जाल पूरे उत्तर प्रदेश में बिछा हुआ है, लखनऊ से लेकर के आप देख लीजिए आगरा एक्सप्रेस वे हो गया, कई सारे, कितने गिनवाऊं। तो ये जो विकास की बयार है वो Yogi सरकार में बही है। और जहां मैं मुजफ्फरनगर में खड़ा हूं, आपको जान के आश्चर्य होगा कि Yogi सरकार में इस समय ग्रामों के अंदर, गांव के अंदर समूह बनाए गए हैं, महिलाओं को रोजगार दिया गया है, लाखों महिलाओं को रोजगार समूह योजना के तहत जोड़कर ग्रामीण गरीब महिलाओं को रोजगार दिया गया है। उनके हाथ में आज पैसा आ रहा है, आत्मनिर्भर महिलाएं बन रही हैं। वहीं स्कूलों का कायाकल्प हो रहा है, प्राइमरी स्कूलों में जहां कभी बिल्डिंग पे छत चुआ करती थी, बच्चे बैठे नहीं थे, फर्श पे नीचे बैठते थे, आज वहां वाईफाई लगा हुआ है।
अच्छा सर, ये बताइए, एक तरफ ममता बनर्जी कह रही हैं कि उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर नहीं है। आपको भी पता होगा कि जब west bengal में चुनाव हो रहे थे तो उस टाइम पे जया बच्चन सपोर्ट करने के लिए ममता बनर्जी के लिए west bengal पहुंची थी। अब उत्तर प्रदेश में चुनाव आने वाले हैं तो ममता बनर्जी सपोर्ट करती हुई दिखाई दे रही हैं Akhilesh Yadav के लिए। क्या इन सारी चीज़ों का प्रभाव पड़ेगा 2022 के चुनावों में? और एक तरफ लॉ एंड ऑर्डर को बात लेकर कर रही हैं ममता बनर्जी, दूसरी तरफ Akhilesh Yadav कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश की पुलिस पर भरोसा नहीं है। क्या ये सारी चीज़ें काम आएंगी 2022 के चुनावों में?
देखिए, ये जितने विपक्षी हैं इनका आप करेक्टर देखिए, ये हमेशा देश विरोधी गतिविधियों में लिप्त रहेंगे या देश विरोधी गतिविधि में लिप्त रहने वालों के सपोर्ट में खड़े होंगे। ममता बनर्जी जो सिमी के आतंकवादी अगर पश्चिम बंगाल में पकड़े जाते हैं तो वो कहती है एनआईए का गलत यूज़ हो रहा है, मतलब आतंकवादियों की भाषा। दूसरा, Akhilesh Yadav को ले लीजिए, लखनऊ में दो आतंकवादी पकड़े जाते हैं अलकायदा के, एटीएस उस पर कार्रवाई करती है, बड़ा भयंकर विस्फोटक मिलता है कि अगर भीड़ बाजार में वो कर दिया जाता तो सैकड़ों लोगों की मौत हो सकती थी। नक्शा मिलता है राम मंदिर का और वो विस्फोट करने वाले थे, लेकिन जो ये Akhilesh Yadav ने बयान दिया कि ना मुझे सरकार पे भरोसा है Yogi सरकार पर, और ना मुझे भरोसा है उत्तर प्रदेश की पुलिस पर, ये बयान देखिए एक पूर्व मुख्यमंत्री दे रहा है जो प्रदेश का मुखिया रहा हो, जिसके कार्यकाल में बहुत सारे पुलिस वाले भर्ती हुए हों, ऐसा बयान क्यों दे रहा है? पुलिस वालों पे भरोसा नहीं है, वो ये कहकर एक तरफ पुलिस का अपमान कर रहे हैं, दूसरी तरफ वो आतंकवादियों का सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि जो आतंकवादियों के ऊपर कार्रवाई उत्तर प्रदेश की पुलिस कर रही है, कल को वो कोर्ट करेंगे इस Akhilesh Yadav के बयान को और वो कहेंगे साहब देखो Akhilesh Yadav जी ने तो कहा है कि हम तो निर्दोष हैं, ये तो फर्जी केस बनाया है। मतलब ये वोट लेने के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं, लेकिन इतने नीचे गिर सकते हैं ये किसी ने, मैंने तो कम से कम नहीं सोचा था कि Akhilesh Yadav एक पढ़े लिखे हैं, उनको लोग युवा कहते हैं, एक युवा की ऐसी सोच हो सकती है कि वो इतना नीचे गिर गया कि आतंकवादियों की सपोर्ट कर रहा है केवल इसलिए कि उनके विशेष धर्म के लोगों के वोट ले सके। हद हो गई। और इसीलिए आपको बताऊं, ये ममता बनर्जी हो, Akhilesh Yadav हो, या ये राकेश टिकैत भी उसी बिरादरी में है, ये केवल ड्रामाबाजी जो चल रही है ये केवल और केवल इसलिए चल रही है कि ये लूट खसूट की सरकार को दोबारा से ला सकें ताकि इनकी जेबें भरें, जो आज Yogi सरकार में बिल्कुल संभव नहीं है।
चलिए अब त्यागी जी, मुझे ये बताइए कि आपने कहा कि आप मुजफ्फरनगर में किसी रिश्तेदार के घर आए थे, माया मायावती हो, ममता बनर्जी हो या हो Akhilesh Yadav, कभी लॉ एंड ऑर्डर को लेकर सवाल उठाते हैं तो कभी कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में विकास नहीं हुआ। ममता बनर्जी कहती हैं कि हाथरस जैसी घटना हुई है। ये जिस तरीके से एक गठजोड़ करके Yogi सरकार के ऊपर बार बार सवाल उठाए जाते हैं, आप मुजफ्फरनगर में खड़े हैं, आप किसी रिश्तेदार के घर आए थे, आप अपना एक्सपीरियंस बताइए कि किस तरीके की चीज़ें आपने आज अनुभव की मुजफ्फरनगर में।
देखिए, मुजफ्फरनगर के बारे में एक भ्रम फैलाया जा रहा है। मैं भ्रम इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं अब घूमा हूँ रिश्तेदारी में, दो चार जगह गाँव में गया हूँ, मतलब कि राकेश टिकैत का बहुत असर है जी। अब वो महापंचायत करेंगे साहब, और इस महापंचायत में कुछ घोषणा होगी, कुछ बड़ा होगा, कुछ बड़ा नहीं होने वाला। गांव के लोगों की राय है, जहां से 2014 में ये राकेश टिकैत लड़े थे विधानसभा, उसी गांव में गया हूं मैं, और उसी गांव के लोगों ने ये इनको चैलेंज दिया है। राकेश टिकैत इस चैनल को देख रहे हो तो चैलेंज स्वीकार करें। उन्होंने कहा कि जहां से ये लड़े थे ना भाई, गांव में प्रधानी का चुनाव लड़के दिखा दें राकेश टिकैत, जमानत जब्त ना हो जाए तो कहना।
दूसरी बात, राकेश टिकैत के इफेक्ट की बात, उनके रिश्तेदार, केवल रिश्तेदार, मित्र मंडली, कुछ उनके पार्टी के वो पदाधिकारी जिनको कुछ खाने पीने को मिल रहा है, ये गांव वालों का कहना है, मेरा नहीं, मुजफ्फरनगर के ग्रामीण एरिया का। वो कहते हैं जी वही लोग हैं वहाँ बैठे हुए, या वही उनके कहने पे चले जाते हैं। 20 लाख ट्रैक्टर धमकी है कोरी, 4 लाख, वो कहते हैं 20 लाख तो छोड़ो, 20,000 भी छोड़ो, 200 ट्रैक्टर इस मुजफ्फरनगर जिले से राकेश टिकैत के कहने से Delhi की तरफ नहीं जाएंगे। केवल जिनको कुछ मिल रहा है खाने पीने को वो भले ही चले जाएं। तो राकेश टिकैत का इफेक्ट, मैं तो जान के हैप रह गया, गांव-गांव में कहीं भी राकेश टिकैत का इफेक्ट नहीं है, वो केवल अपनी राजनीति कर रहे हैं। महापंचायत के बारे में जो मुझे बताया लोगों ने, वो कह रहे हैं जी अपने बेटे का टिकट घोषणा करवाना चाहते हैं वो, बस केवल वही राजनीति चल रही है। और अब वो जो कह रहे हैं मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, लेकिन मैं कहूँगा जी BJP को छोड़कर बाकी किसी को भी वोट दो, ये भी ड्रामा है। वो खुद इलेक्शन इसलिए नहीं लड़ रहे क्योंकि पिछली बार जमानत जब्त हो गई थी, इस बार का भी उन्हें पता है कि उत्तर प्रदेश में किसी भी सीट से ये खड़े हो जाएं और खड़े हों अपनी पार्टी से। अभी हुए थे जिला पंचायत के चुनाव हुए, इनका कैंडिडेट कहीं खड़ा नजर नहीं आया, ग्राम सभा के चुनाव में कहीं नजर नहीं आया, ब्लॉक प्रमुखी के चुनाव में कहीं नजर नहीं आया। तो ये केवल सारे दल मिलकर, ये दलदल है, दलदल, ये दलदल मिलकर ये चाहते हैं कि इस दलदल में कुछ ऐसे लोग और फंस जाएं जो इनका बस अपना उल्लू सीधा होता रहे। Yogi जी को हराने की ताकत सारा विपक्ष मिल जाए और राकेश टिकैत मिल जाए, कर नहीं सकते। और मुजफ्फरनगर जिले से इतना क्लियर हो गया है कि मुजफ्फरनगर की ज़्यादातर जनता Yogi जी के साथ है, क्योंकि Yogi जी ने जो कानून का राज कायम किया है, जो विकास किए हैं क्षेत्र में, उससे जनता बहुत खुश है।
चलिए, धन्यवाद।